प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में नहीं जाने का कांग्रेस आलाकमान का बड़ा फैसला। पार्टी नेताओं के बीच में आलाकमान के इस फैसले पर रुख हुआ कड़ा। आलाकमान का यह फैसला कांग्रेस नेताओं को ही नहीं भा रहा। फैसले के बाद से कांग्रेस के अंदर ही बड़ा घमासान छिड़ गया। कांग्रेस के नेताओं ने पार्टी आलाकमान के फैसले पर क्या कहा? अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए कांग्रेस को न्योता तो बहुत पहले मिल चुका था, लेकिन अंतिम फैसले पर नहीं पहुंचा गया था। लेकिन 10 जनवरी के दिन बुधवार को कांग्रेस ने फैसला ले लिया और बता दिया कि वो तुष्टिकरण की राजनीति से बाहर ही नहीं आना चाहती है। कांग्रेस ने यह साबित कर दिया कि उसके लिए राजनीति ही सब कुछ है, बाकी और लोगों की भावनाओं से उसको कोई खास मतलब नहीं है। वो हिंदुओं के उत्सव में हिंदुओं के साथ खड़ी नहीं हो सकती। हाँ, बाकी अन्य धर्मों के लिए आवाज उठाती जरूर देखी जा सकती है। यही है कांग्रेस का असल चेहरा, क्योंकि तय कर लिया गया है कि sonia gandhi और mallikarjun kharge रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे। एक अद्भुत दिन पर एक अद्भुत पल के साक्षी ये नहीं बनेंगे। लेकिन अब तो कांग्रेस में ही जैसे sonia gandhi और mallikarjun kharge के इस फैसले को लेकर बवाल मच गया है। कांग्रेस के ही लोग न्योता ठुकराने को बहुत बड़ी भूल बता रहे हैं। गुजरात में कांग्रेस के वर्किंग प्रेसिडेंट अमरीश डेर, विधायक अर्जुन मोढवाडिया और यूपी कांग्रेस से आचार्य प्रमोद कृष्णम जैसे नेताओं ने पार्टी के फैसले का मुखर होकर विरोध किया है। कांग्रेस नेताओं ने ही कहा है कि भगवान राम देश के लोगों के लिए आस्था और विश्वास का विषय है।
सबके हैं। ram mandir को भाजपा का समझ लेना दुर्भाग्यपूर्ण है। ram mandir को बीजेपी का मानना दुर्भाग्यपूर्ण है। ram mandir को RSS, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल का मान लेना ये दुर्भाग्यपूर्ण है। मुझे पूरा भरोसा है कि कांग्रेस हिंदू विरोधी पार्टी नहीं है, कांग्रेस राम विरोधी नहीं है। ये कुछ लोग हैं जिन्होंने इस तरह का फैसला कराने में भूमिका अदा की है। ये एक बड़ा गंभीर विषय है। आज मेरा, अ, दिल टूट गया है और इस फैसले से करोड़ों कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का दिल टूटा है। उन कार्यकर्ताओं का, उन नेताओं का जिनकी आस्था भगवान राम में है। कांग्रेस वो पार्टी है जो महात्मा गांधी के रास्ते पे चलती है। कांग्रेस वो पार्टी है जिसके नेता राजीव गांधी ने ही इस ram mandir का शिलान्यास, ram mandir के ताले खुलवाने का काम किया।
कांग्रेस नेता अम्बरीश ढेर ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम हमारे आराध्य देव हैं, इसलिए स्वाभाविक है कि भारत भर में अनगिनत लोगों की आस्था इस नवनिर्मित मंदिर से वर्षों से जुड़ी हुई है। कांग्रेस के कुछ लोगों को उस खास तरह के बयान से दूरी बनाए रखनी चाहिए और जन भावना का दिल से सम्मान करना चाहिए। इस तरह के बयान से मेरे जैसे गुजरात कांग्रेस के कई कार्यकर्ता निराश हैं। और सुनिए, इसी तरह से गुजरात कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और पोरबंदर से विधायक अर्जुन मोढवाडिया ने सोशल मीडिया एक्स पर क्या लिखा। भगवान श्री राम आराध्य देव हैं, ये देशवासियों की आस्था और विश्वास का विषय है। कांग्रेस को ऐसे राजनीतिक निर्णय लेने से खुद को दूर कर लेना चाहिए था, लेकिन कांग्रेस ने ऐसा जरूरी नहीं समझा और राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के निमंत्रण को ठुकरा दिया। वहीं लोकसभा में कांग्रेस के नेता और पश्चिम बंगाल कांग्रेस के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी भी कार्यक्रम में सम्मिलित नहीं होंगे। कांग्रेस ने निमंत्रण को लेकर कहा है कि ये बीजेपी RSS का है, लेकिन पार्टी का बयान जारी करने के बाद से गुजरात में विरोध के सुर काफी तीखे हो चले हैं। अर्जुन मोढवाडिया ने तो इस तरह के निर्णय लेने से खुद को दूर रहने की सलाह दी है। चलिए जानते हैं कांग्रेस के इस नेता के बारे में, जिन्होंने कांग्रेस आलाकमान को भगवान राम को लेकर इस तरह के फैसले लेने से दूरी रखने को कहा है। कौन है अर्जुन मोढवाडिया? अर्जुन मोढवाडिया गुजरात कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं। वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जन्मभूमि पोरबंदर से ताल्लुक रखते हैं। पोरबंदर से विधायक हैं अर्जुन मोढवाडिया। उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में अर्जुन मोढवाडिया शामिल हुए थे। साल 2002 में विधानसभा का चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। साल 2004 से 2007 तक गुजरात विधानसभा में विपक्ष के नेता थे। गुजरात के लोकप्रिय और वरिष्ठ नेताओं में अर्जुन मोढवाडिया की गिनती होती है। मोढवाडिया बहुत से सामाजिक कार्यों से जुड़े हुए हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल किए हुए पढ़े लिखे नेता हैं मोढवाडिया। गुजरात में प्रदेश प्रमुख शक्ति सिंह गोहिल के अलावा गुजरात में दूसरे सबसे बड़े अनुभवी नेता हैं। मोढवाडिया विधानसभा में अभी भी कांग्रेस की प्रमुख आवाज है और इन्हीं मोढवाडिया ने कांग्रेस को सलाह देते हुए कहा है कि ऐसे फैसले लेने से बचना चाहिए था। उन्हें भी कांग्रेस का ये फैसला रास नहीं आया। जिस तरह से इतना समय लेने के बाद कांग्रेस ने इसे बीजेपी और RSS का कार्यक्रम बताकर इसमें सम्मिलित होने से इनकार कर दिया। वहीं जब से कांग्रेस आलाकमान को मोढवाडिया ने सीख दी है, उसके बाद से उनके लिए सोशल मीडिया पर मानो प्रतिक्रियाओं की बाढ़ सी आ गई है। रवि प्रताप कुशवाहा नाम के यूजर ने लिखा, ये वही कांग्रेस है जो प्रभु राम को काल्पनिक बताती है, जो बाबरी मस्जिद की हिमायती है, जो सनातन को अपमानित करती है, जो राम सेतु पर प्रश्न चिन्ह लगाती है। कांग्रेस आज राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का बहिष्कार कर रही है, कल देश कांग्रेस का बहिष्कार करेगा। राजबाबू नाम के एक यूजर ने लिखा, आपके दुख को मैं समझ सकता हूं सर, लेकिन आपके पार्टी के कुछ चंद लोगों को वामपंथी समूहों ने जकड़ लिया है। ये वही वामपंथी लोगों के कहने पर आपकी पार्टी निर्णय लेती है। अनुराग सिंह नाम के यूजर ने लिखा, so now it's clear, no soft Hindutva, only anti Hindutva.
वाकई ये सही ही तो है, कांग्रेस ने फैसला लेकर ये साबित कर दिया है कि उसे हिंदुओं से कोई मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, हिंदू विरोधी गतिविधियों में खुद को सेक्युलर दिखाने के लिए कांग्रेस किसी भी हद तक जाने को तैयार रहती है। अब कांग्रेस के वरिष्ठ से वरिष्ठ नेता आलाकमान के इस फैसले पर आग बबूला हो रहे हैं। कांग्रेस की ये सबसे बड़ी गलती बता रहे हैं। वैसे आप कांग्रेस आलाकमान के इस फैसले पर राम प्रतिष्ठा कार्यक्रम में सम्मिलित न होने को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे? कमेंट कर हमें अपनी राय जरूर बताएं।